डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका मेरे चैनल Study Express में। आज का ये video 11th standard Maharashtra board के बच्चों के लिए है और सब्जेक्ट है हिंदी। आज हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे, एमसीक्यू के क्वेश्चंस लेंगे। हमारा पाठ है आज का पाठ आठ तत्सत, जिसके हम एमसीक्यू देखने वाले हैं। अगर आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन होता है तो आपके सामने किस तरीके से क्वेश्चंस आएँगे, किस तरह से क्वेश्चंस आ सकते हैं, इन सभी बातों को ध्यान में रखकर मैंने आपके लिए कुछ एमसीक्यू तैयार किए हैं। तो video को पूरी देखें, video को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। तो let's start. आज का हमारा टॉपिक है पाठ आठ तत्सत पर आधारित बहुवैकल्पिक कृति कार्य यानी एमसीक्यू। तो हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पाठ तत्सत के लेखक कौन है? आपके सामने ऑप्शंस दिए गए हैं, अरविंद गौड़, अनुराग पांडे, जैनेन्द्र कुमार। तो the right answer is Jainendra Kumar. Second question देखिए, पाठ तत्सत किस विधा में लिखा गया है? इसकी विधा बतानी है कि ये किस विधा में है। क्या ये निबंध के आधार पर लिखा गया है, व्यंग व्यंग है ये, या कहानी है? आपके सामने तीन ऑप्शंस रखे गए हैं और the right answer is ये एक कहानी है, ये एक प्रतीकात्मक कहानी है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मनुष्य स्वयं को क्या समझता है? ये जो एमसीक्यू है ये आपके पाठ पर बेस्ड है, पाठ पर आधारित है, तो उसी के आधार पर आपको यहाँ पर अपना आंसर लिखना है। पाठ कहानी के तौर पर है और उसमें जंगल, शिकारी, इस तरीके से जो कहानी है उसके आधार पर ही आपको यहाँ पर उत्तर लिखने हैं। तो वहाँ उसी आधार पर ये क्वेश्चन है कि मनुष्य स्वयं को क्या समझता है। तो मनुष्य समझ स्वयं को क्या समझता है? मनुष्य स्वयं को श्रेष्ठ समझता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं, अंत में हम सबको क्या स्वीकारना पड़ता है? अपने अस्तित्व को, सर्वश सर्वशक्तिमान के अस्तित्व को, वन के अस्तित्व को। तो the right answer है सर्वशक्तिमान के अस्तित्व को। घने वन में कौन पहुंचा था? घने वन में कौन पहुंचा था? देखिए, जानवर पहुंचे थे, शिकारी पहुंचे थे या कुछ अधिकारी पहुंचे थे। तो घने वन में शिकारी पहुंचे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बड़ दादा के अनुसार आदमियों में क्या नहीं होता? पत्ते, तना, शाखाएं। आंसर is पत्ते।
बड़ दादा के अनुसार आदमी बिना किस चीज़ के जीते हैं? तो ये जो सारे क्वेश्चन हैं वो आपके पाठ पर आधारित है और बड़ दादा के अनुसार पूछा गया है कि बड़ दादा के अनुसार आदमी बिना किस चीज़ के जीते हैं? तो बड़ दादा के अनुसार आदमी बिना जड़ के जीते हैं। किस पेड़ के तने पर कांटे होते हैं? शीशम, बड़, बबूल। तो राइट आंसर इज बबूल। आदमी किस भयानक चीज़ की बात कर रहे थे? वन की, सिंह की या सर्प की? तो आदमी जो है वन की बातें कर रहे थे। बड़ दादा की सबके साथ क्या है? बड़ दादा की सबके साथ क्या है? वे सबसे नफरत करते हैं, उनकी सबके साथ प्रीति है, वे क्रोध करते हैं। राइट आंसर इज उनकी सबके साथ प्रीति है। हवा चलने पर खड़खड़ करने वाला तथा सीटी सी आवाज़ निकालने वाला पेड़ कौन सा है? साल है, सेमर है या बांस है? तो राइट आंसर इज बांस का पेड़ है। बड़ दादा के अनुसार किसकी पहुंच सब जगह है और वह व्याप्त है? सेमर है, सीरस है या घास है? तो राइट आंसर क्या है? घास है। घास सबका परिचय किस तरह प्राप्त करती है? स्वाद से, आवाज़ से या स्पर्श से? राइट आंसर है स्पर्श से। घास सबका परिचय किस तरह प्राप्त करती है? स्वाद से। घास सबका परिचय किस तरह से प्राप्त करती है? स्वाद से, आवाज़ से, स्पर्श से। राइट आंसर है स्पर्श से। घास की किससे बहुत बनती है? दुख से, सुख से, मनुष्य से। राइट आंसर इज दुख से। शेर के सामने अगर वन आ जाए तो वह उसका क्या करेगा? खा जाएगा, भगा देगा या फाड़ चीर कर रख देगा? राइट आंसर है फाड़ चीर कर रख देगा। शेर ने वन के सामने क्या प्रस्ताव रखा? भाग जाने का, खुली चुनौती का या माफ़ी मांगने का? राइट आंसर है आपका शेर ने वन के सामने खुली चुनौती का प्रस्ताव रखा था। शेर ने सभी वनचरों को किस तरह रहने के लिए कहा?
डर कर, निर्भय होकर, छिपकर। राइट आंसर देखिए क्या है, निर्भय होकर। दो शाखा पर चलने वाला जीव कौन है? भालू है, आदमी है या पक्षी है? राइट आंसर है आपका आदमी है। सिंह के अनुसार आदमी कैसा जीव है? आपको ये बताना है सिंह के अनुसार आदमी कैसा जीव है। तो ये जो है, ये आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर कमेंट करके बताएंगे कि सिंह के अनुसार आदमी कैसा जीव है। आंसर आप कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर कमेंट करके बताएं। सिंह के अनुसार मनुष्य पर क्या नहीं करना चाहिए? भरोसा, घमंड, वार नहीं करना चाहिए। राइट आंसर है भरोसा नहीं करना चाहिए। अंधेरे में मुंह गाड़ कर रहने वाला ऐसा कौन सा जीव है जो वन का रहस्य जानता होगा? सर्प, चूहा, शुतुरमुर्ग। द राइट आंसर इज सर्प। सांझ के वक्त घास में से कौन सा चमकीले देह वाला जीव जाते हुए दिखाई दिया? ऑप्शन है गिरगिट, कछुआ, नागराज। राइट आंसर आपका है नागराज। संध्या के समय से बड़ दादा कैसे रहना पसंद करते हैं? वाचाल रहना, मौन रहना, उग्र रहना। राइट आंसर है आपका मौन रहना। सर्प के अनुसार वन का वास कहाँ तक नहीं है? धरती तक, स्वर्ग तक, पाताल तक। राइट आंसर है आपका पाताल तक। सर्प के अनुसार वन कैसा है? अब यहाँ पर देखिए सर्प के अनुसार ही पूछा है तो आपको उसी के आधार पर उत्तर देना है। सर्प के अनुसार, सर्प के अनुसार वन कैसा है? डरावना है, घना है, फर्जी है। द राइट आंसर इज फर्जी है। सभी जीव जंतु और पेड़ पौधों की आपसी चर्चा के बाद यह तय पाया गया कि दो टांग वाले जीव या आदमी कैसे नहीं हैं, वे कैसे नहीं हैं? ताकतवर नहीं है, डरावने नहीं हैं या ईमानदार नहीं है। द राइट आंसर इज ईमानदार नहीं है। किसने सीटी सी आवाज़ दी? बड़े दादा ने, बांस ने, शीशम ने। राइट आंसर है आपका बांस ने। वन में कितने शिकारी पहुंचे थे? चार, आठ या दो? राइट आंसर है आपका दो। हवा किस पेड़ से साफ छनकर निकल जाती थी, रुकती ही नहीं थी? बड़, शीशम, बबूल। राइट आंसर है बबूल। शिकारियों ने किस पेड़ की छां में वास किया था? बड़ के पेड़ में, शीशम के पेड़ के नीचे, सेमर। राइट आंसर है बड़।
शेर के अनुसार किस चालाक जीव का मांस मुलायम होता है? शेर के अनुसार बताना है किस चालाक जीव का मांस मुलायम होता है, हिरण का, आदमी का, सियार का। राइट आंसर देखिए, आदमी का। किसके भय से जीव जंतु छिपकर रहते हैं? सिंहराज के भय से, सर्प के भय से या आदमी के भय से? राइट आंसर है सिंहराज के भय से। किससे अपनी जान का संकट मालूम होने लगा? बड़दादा को, जीव जंतुओं को, आदमियों को। राइट आंसर है आदमियों को। किसने मामला संभाला? सिंह ने, बड़दादा ने, आदमियों ने। वहाँ की जो बातें हो रही थी उस समय की ये क्वेश्चन है कि किसने मामला संभाला, तो राइट आंसर है बड़दादा ने। बड़दादा ने आदमियों को कब देखा था? छोटे होने पर देखा था, जब वे छोटे थे। बड़दादा जब छोटे थे, बड़े होने पर जब बड़दादा बड़े हो गए या बूढ़े होने पर। अब बड़दादा बूढ़े हैं तो बूढ़े होने पर कब देखा था उन्होंने? जब वे बहुत छोटे थे तब उन्होंने इन आदमियों को देखा है। उनका और शीशम का और बबूल का जब कन्वर्सेशन चलता है तो बड़दादा बताते हैं कि जब मैं छोटा था तब मैंने इन आदमियों को देखा था। तो द राइट आंसर इज़ छोटे होने पर, जब वे छोटे थे। इतनी उम्र हो जाने के पश्चात भी बड़दादा ने क्या नहीं देखा था? शेर को, वन को या सर्प को? राइट आंसर है वन को नहीं देखा था। बड़दादा ने सिंह को कैसा जानवर बताया है? पराक्रमी, साहसी, डरपोक। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएँ कि बड़दादा ने सिंह को कैसा जानवर बताया है। जवान जीव जंतुओं ने बड़दादा के फैसले को नकारते हुए क्या फैसला ले लिया? जंगल के ना होने का, जंगल के होने का या जंगल से ना घबराने का? राइट आंसर है जंगल के ना होने का। एक दिन आफत के मारे कौन दोबारा आ गए थे? सिंहराज, शिकारी या सर्प? द राइट आंसर इज शिकारी। अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है, शिकारियों के दोबारा आने पर जीव जंतु, पेड़ पौधे तरह तरह की बोली बोलकर क्या करने लगे? उनका स्वागत करने लगे, विरोध करने लगे या भगाने लगे? राइट आंसर है उनका विरोध करने लगे। तो यहाँ पर बच्चों हमारा जो एमसीक्यू का video है, ये समाप्त होता है। हमारे MCQ क्वेश्चन पूरे होते हैं। आप जो है video पूरी देखना और इसके अलावा भी जितने भी आपके पाठ हैं उन पर आधारित बहुवैकल्पिक कृति कार्य का video मैं बनाकर अपलोड कर चुकी हूँ। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप ज़रूर देखें। And thanks for watching the video.